केवल तीन बार अगर आपने इस रेमेडी को लगा लिया तो आपके बाल इतने लंबे हो जाएंगे कि आपको कटवाने पड़ेंगे। अगर हम बालों की बात करें तो आज के टाइम पे सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम बन गई है वो है हेयर फॉल। लड़का हो या लड़की, सभी लोग इससे बेहद ही परेशान हैं और इसे रोकने के लिए अपने बालों पे बहुत तरह की चीज़ों का यूज़ करते हैं जिनसे कि उनके बालों की जो टूटना है बंद हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। उनके बालों का टूटना बंद नहीं होता है, बल्कि और भी ज़्यादा बाल उनके टूटने स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि जो हम मार्केट में मिलने वाले महंगे से महंगे शैम्पू या कंडीशनर या ऑयल का यूज़ करते हैं उनमें बहुत सारे केमिकल होते हैं जो कि हमारे हेयर रूट को वीक कर देते हैं और हमारे बाल और भी ज़्यादा टूटने स्टार्ट हो जाते हैं। अगर आपको भी ये समस्या है, आपके बाल बहुत ही टूट रहे हैं, बालों में बिल्कुल भी वॉल्यूम नहीं है, बाल बहुत ही पतले दिख रहे हैं, आपको बालों को लंबा करना है, पतली चोटी को मोटी करनी है, तो आज आपकी इस प्रॉब्लम का मेरे पास सोल्यूशन है। वन टाइम अगर इस रेमेडी को आप यूज करते हैं तो वन टाइम में ही आपको अपने बालों में इसकी गुडनेस, इसके बेनिफिट दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी। पहले बार के अप्लाई करने से ही आपके बालों का ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट जो हेयर फॉल है बिल्कुल बंद हो जाएंगी और जो कंघा में आपके बाल निकलते थे बालों को कंघा करते टाइम, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, बाल जड़ से मजबूत होंगे। क्योंकि आज की रेमेडी में जो चीज़ें हमने यूज किया है वो हमारे hairgrowth को प्रमोट करती है, हेयर को स्ट्रॉन्ग करती है, आपके जो बाल झड़ गए हैं वहाँ पे नए बाल उगाने में स्टार्ट करती है। इसलिए आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको इस रेमेडी के लिए लेना है यहाँ पे मेथी दाने, जो कि आपको बहुत ही आसानी से आपके किचन में मिल जाएंगी। ये हमारे बालों के लिए बेहद ही बेनिफिशियल होती है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे बालों की ग्रोथ करती हैं, hairgrowth को बूस्ट करती है, पतले बालों को घना बनाती है। इसलिए आपको पहली चीज़ यहाँ पर लेनी है मेथी दाने। ये हमारे बालों को सिल्की स्मूथ शाइनी स्ट्रॉन्ग, बालों को लंबा घना, बालों को मुलायम करने में हेल्प करती है और बहुत ही बेनिफिशियल होती है आपके बालों की ग्रोथ के लिए। तो ये थी हमारी पहली चीज़ आज के रेमेडी के लिए। दूसरी चीज़ हमें यहाँ पर लेना है कड़ी पत्ता। ये हमारे बालों के लिए उतना ही फ़ायदेमंद है जितना कि हमारे बालों के लिए मेथी दाने, और ये हमारे सफ़ेद बालों को भी ब्लैक करने में हेल्प करती है। इसलिए जिनके बाल ग्रे वाइट हो रहे हैं समय से पहले, तो कड़ी पत्ता का यूज करने से उनके बाल ब्लैक होने स्टार्ट हो जाएंगे और आपके बाल मजबूत होंगे, काले घने लंबे होंगे। तो आपको यहाँ पर सेकंड चीज़ यहाँ पर लेनी है कड़ी पत्ता। और इस रेमेडी को लगाने से आपके हेयर फॉल बिल्कुल ज़ीरो हो जाएंगी। हमारे बाल जो टूटते हैं उसके बहुत सारे रीज़न होते हैं, लेकिन जो मेजर रीज़न होता है वो होता है हमारे बालों में केमिकल का यूज़ करना। यानी जब भी आप अपने बालों में केमिकल यूज़ करते हैं तो भर भर के आपके बाल टूटते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे मेजर रीज़न होते हैं जिससे कि हमारे बाल टूटते हैं। अगर आप भी इन सारी प्रॉब्लम को फेस कर रही हैं तो आज की रेमेडी को यूज़ करके ज़रूर देखें, आपके बाल भी इतने ही काले घने सिल्की स्मूथ शाइनी होंगे। क्योंकि आज के रेमेडी को लगाने से आपके बाल स्ट्रेट भी होते हैं, बाल स्मूथ भी होंगे, शाइनी भी होंगे। तो आपको पहले क्या करना है, आपको लेना है फेनुग्रीक। यहाँ पे आपको अच्छी क्वालिटी की लेनी है मेथी दाने, और कड़ी पत्ता भी आपको यहाँ पे अच्छी क्वालिटी की लेनी है।
कड़ी पत्ता को बहुत सारे लोग मीठी नीम भी बोलते हैं और यहाँ पे इसे आपको इंग्लिश में कड़ी लीव्स भी बोलते हैं। मैंने यहाँ पे तीनों आपको मेंशन कर दिया है क्योंकि बहुत सारे लोगों को डाउट होती है कि कड़ी पत्ता क्या होता है, तो इसे हम खाने वाली यानी मीठी नीम भी बोलते हैं। तो आपको यहाँ पे अपने बालों के हिसाब से इसकी क्वांटिटी लेनी है। मैंने यहाँ पे 1 या 1.5 चम्मच के करीब मेथी दाने लिया हुआ है और 6 से 7 यहाँ पे आपने कड़ी पत्ता लिया हुआ है। इसे आपको ओवरनाइट के लिए भिगो के रख देनी है, जिससे कि इसके जो गुडनेस है अच्छे से पानी में आ जाए और अच्छे से ये फूल जाए, क्योंकि हमें इसका ब्लेंड करना है, इसका एक पेस्ट बनाना है जिससे कि हमारे बालों पे अच्छे से अप्लाई हो जाए। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है आपके बालों के लिए, आपके हेयर फॉल को रोकने के लिए, न्यू hairgrowth के लिए, बालों को लंबा करने के लिए। बिना किसी डाउट के आप यूज करें। ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं जो कि अपने बालों पे मास्क या पैक लगाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन जितना आपको बालों में ऑयलिंग करना, टोनर लगाना, टॉनिक लगाना ज़रूरी होता है, उतना ही आपको अपने बालों में पैक लगाना होता है। कम से कम आपको 1 वीक में एक बार ज़रूर लगाना है अपने बालों पे किसी भी तरह के पैक, जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ अच्छी हो पाए, दो मुँहे बालों की जो समस्या है वो दूर हो पाए। तो आपको क्या करना है, अच्छे से इसे ब्लेंड कर लेना है मिक्सी में और इसमें आपको डालना है 2 चम्मच फ्रेश दही। अच्छे से आपको इसका मिलाना है और एक पतला सा आपको यहाँ पे पेस्ट बना कर रेडी करना है। ज़्यादा ना मोटा करना है और ज़्यादा ना आपको पतला करना है। और इसे आपको अपने क्लीन हेयर पे लगाना है। पहले अपने बालों को अच्छे से कोम करना है जिससे कि आपके बालों में कोई भी टेंगल ना हो। फिर आपको पार्टीशन करके इसे अपने बालों पे, स्कैल्प पे, पूरे हेयर लेंथ पे लगानी है। ये पैक आपके बालों को स्ट्रेट करती है, आपके बालों को शाइनी भी करेगी। इसलिए जिन्हें बालों को स्ट्रेट करना बेहद पसंद है तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। इससे भी आपके बाल बाउंसी दिखेंगे, आपके बाल स्ट्रेट होंगे, बालों में चमक आएंगी। तो बस आपको अपने बालों में कोम करके इस रेमेडी को अपने बालों पे अप्लाई करना है। 30 मिनट के लिए अपने बालों पे इसे ऐसे ही रखना है। 30 मिनट के बाद अपने बालों को अच्छे से आपको शैम्पू से धो लेना है। हफ्ते में कम से कम एक बार आप इस रेमेडी को ज़रूर लगाएं बालों को सिल्की स्मूथ, शाइनी, बाउंसी और थिक और लॉन्ग करने के लिए। और मैं 100% गारंटी देती हूँ इस रेमेडी को लगाने से आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही फास्ट होंगी और हेयर फॉल बिल्कुल जीरो हो जाएंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.